हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। मेरे माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श, मेरे छोटे भाई बहन को ढेर सारा प्यार। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। और मॉर्निंग के बज रहे हैं सात, तो आप सभी को गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। पीछे का काम मेरा जो भी है ख़त्म हो चुका है, जैसे कि मॉर्निंग का झाड़ू हो गया, चाय हो गया, चाय का बर्तन धुलना हो गया, सब्जी वगैरह कट करना, तो ये सब काम मेरा ख़त्म भी हो चुका है। और सनी को नाश्ता बना के दिए तो वो गया है अपना पेपर देने के लिए, तो बस बोर्ड का परीक्षा चल रहा है बच्चों का, तो बस वो अपना चला गया है परीक्षा देने के लिए। और मैं आ गई हूँ, बस उधर से फ्री हो गई हूँ, तो बस मैंने कहा इधर भी थोड़ा साफ़ सफाई कर लेते हैं। इसके बाद से नहाने के बाद तुरंत से किचन में आ गई फिर। तो यहाँ बना रहे हैं पकौड़े और चाय बनाएंगे, और इसके बाद से तब बनेगा कुछ टाइम के बाद दोपहर का खाना, क्योंकि सनी है नहीं, सनी आएगा ग्यारह बजे के बाद ही, और उसका सेंटर भी थोड़ा दूर पे गया है। तो बस सौरभ है, मैं हूँ और उसके पापा, और सृष्टि भी चली गई है स्कूल। तो यहाँ बना लेते हैं नाश्ता, इसके बाद से फिर जो भी है खाना का तैयारी करेंगे दोपहर का। और सनी को मैंने मॉर्निंग में ही दलिया बना के दे दिया था, मीठा दलिया। बच्चे कुछ खा के अगर निकलते हैं तब ठीक रहता है, अपने को भी थोड़ा सा टेंशन फ्री रहते हैं, नहीं तो फिर एग्ज़ाम चल रहा है इस समय, परीक्षा चल रहा है, तो फिर उसको तो बारह बज जा रहे हैं आने में। तो बस सुबह सात बजे तक वो निकल जाता है यहाँ से। और तो इसलिए मैं उसके लिए पहले कुछ ना कुछ बना के दे देती हूँ, और उसके लिए ये नहीं सोचती हूँ नहाना है, पूजा करना है या कुछ, क्योंकि ज़्यादा लेट हो जाएगा अगर ये सब सोचेंगे तो। और वो जब चला जाता है तब जो बाकी का काम है उसको भी मैं फिनिश कर लेती हूँ, तब फिर से आती हूँ किचन में। और प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी डेली की वीडियो सबसे पहले आपको मिलेगी। तो यहाँ पे मेरा अभी बन रहा है, इसके बाद से खाने पीने के बाद तो फिर दोपहर का खाना बनेगा। और वीडियो अच्छी लगेगी फ्रेंड्स तो एक लाइक देके फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और नाश्ता करने के बाद तो फिर कुछ टाइम के बाद हमने खाना पीना बनाया और बच्चों को दे भी दिया, बच्चे आ गए थे तो। और क्योंकि सृष्टि आती है तीन बजे और सौरभ का इस समय छुट्टी चल रहा है और सनी का एग्ज़ाम चल रहा है, तो बस ऐसे करके जैसे जैसे बच्चे आए उन लोगों को खाना पीना खिलाने के बाद फिर बारह बजे से लड़कियां आ जाती हैं सिलाई सीखने के लिए, तो फिर मैं वहाँ दो घंटे के लिए बिजी हो जाती हूँ उनको सिलाई सिखाने में। तो फिर मैं वहाँ से जब छुट्टी मिला मुझे तब आई हूँ पीछे, और ये दो बजे उनको छुट्टी करने के बाद तो फिर गई रूम में, देखने के बाद उधर जो भी थोड़ा बहुत काम था और आ गई हूँ अब पीछे देख सकते हैं एक कल ही का मूली है तो कल भी मैंने धूप में इसको धूप दिखाया था, आज भी धूप दिखा दिया है। तो बस अब बज रहे हैं यहाँ पे तीन तो इसको हमने मूली को हटा लिया है। अब यहाँ पे बनाएँगे आलू का पापड़। क्योंकि पतिदेव जी का फरमाइश है कि आलू का पापड़ बनना चाहिए, चिप्स बने या ना बने, क्योंकि उनको चिप्स से ज़्यादा आलू का पापड़ अच्छा लगता है। और वैसे तो मार्केट में काफ़ी सारे पापड़ मिलते हैं हर तरीके का, पर उनको ये जो घर का आलू का पापड़ होता है बहुत ही उनको पसंद है। तो इसलिए मैंने कहा कि बना लेते हैं और इकट्ठा नहीं बनाएँगे थोड़ा थोड़ा करके बनाएँगे तो काफ़ी सारा बन भी जाएगा। तो बस इसीलिए थोड़ा इस समय तीन बजे के टाइम पे थोड़ा धूप कम हो जाता है, फिर भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप लग रहा है मुझे। तो मैंने कहा ऐसे ही करके थोड़ा थोड़ा बना लेंगे और इधर अच्छा खासा धूप भी लगता है तो सूख भी जाएगा, पापड़ सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, शाम तक सूख जाएगा एक दिन में ही। तो बस तीन बजे लड़कियों से जब फुर्सत मिला दो बजे तो फिर एक घंटा जो भी पीछे काम करना था रूम के अंदर तो करने के बाद तो आ गए हैं पीछे। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारी बकरियाँ हैं तो फिर इसको देखना भी पड़ेगा बार बार आके, नहीं तो ये लोग ऐसे घुमा के पूरा चराती रहती हैं। तो फिर मैं आके पीछे देखती रहती हूँ कुछ टाइम पे घूम के। और जैसे ही मेरा घर है आ, उसके ठीक सामने ही ये मेरा जो पीछे का खेत है, खेत में ही पूरा घर बना है। तो इसलिए मुझे यहाँ पे कुछ डालने या सुखाने में दिक्कत भी नहीं होता है। और आपको देखने में लग रहा होगा कि मैं खेत में बना रही हूँ पापड़ और ये क्या कर रही हूँ तो ऐसा नहीं है क्योंकि कैमरा उतना ही कैच कर पाता है जहाँ तक उसका वो हो। तो बस उतना ही दिख रहा है जितना कैमरे में कैच हो पा रहा है। बाकी अगर पीछे का सीन दिखाएँगे, कई ब्लॉग में हमने दिखाया भी है कि जैसे जहाँ हैं इस टाइम पे चौकी लगा है, उसके जस्ट पीछे ही मेरा घर है। तो बस बस वहाँ से निकलते और यहाँ सामने हम अपना कुछ भी डाल सकते हैं, गेहूँ धुल के डाल दें या कुछ भी, आराम से सूख जाता है। और जो वो सामने दिख रहा है थोड़ा थोड़ा ऊंचा टाइप में, तो वो नहर है। तो बस नहर के उस पार भी अपना ज़मीन है, ऐसे ही खेत है। पर अगर इसको जहाँ हम हैं, इसको अगर अच्छे से साफ़ सफाई हो जाएगा तो ये पूरा समझ लीजिए दुआरा टाइप में हो जाएगा हमारा। तो बस अब इतना साफ़ सफाई करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगा फ्रेंड्स। तो फिर ऐसे थोड़ा थोड़ा साफ़ सफाई करते करते काफ़ी सारा यहाँ का सब कुछ अच्छा हो गया है, नहीं तो पहले बहुत ज़्यादा गंदगी था। जैसे जैसे हम रहने लगे हैं धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते काफ़ी ज़्यादा साफ़ सफाई हो गया है। तो फिर ऐसे रहते रहते इधर भी सफाई हो ही जाएगा। और जो भी कुछ करना हो तो मुझे ही अकेले सब कुछ करना पड़ता है। तो बस वही बात है, जितना हो सके उतना करते हैं। और पूरा दिन सुबह से उठे पूरा दिन काम में ही निकल जाता है फ्रेंड्स। तो और ऊपर से अपने यूट्यूब का जो भी काम है उसको भी संभालना पड़ता है। तो बस ऐसे करके अपना काम मैनेज करते हैं। उसी में अगर लड़कियाँ सिलाई सीखने के लिए जो आसपास की लड़कियाँ हैं उनको हम मना भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अपने आसपास के एरिया के लोग अपने ही होते हैं। तो बस इसीलिए मैं उनको मना भी नहीं कर सकी और उनका एडमिशन ले ली हूँ। नहीं तो उधर अगर कोई भी लड़की आती थी तो मैं मना कर दे रही थी, क्योंकि दूर की थोड़ी होती हैं तो उनको मना करने में थोड़ा सा भी हिचकिचाहट नहीं होता है। और जो अपने आसपास के हों और अपने जान पहचान के होते हैं तो फिर उनको मना भी नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये एक हुनर है और लड़कियों को हुनर के लिए मना कैसे कर सकते हैं। तो बस इस समय लड़कियां भी हो गई हैं दो तीन, तो फिर उनको सिलाई सिखाने में भी बिज़ी हो जाते हैं। और लड़कियां चाहे ज़्यादा हों या कम हो, टाइम तो उतना ही लगता है। तो बस ऐसे ही करके मैं पापड़ अपना बना रही हूँ और बहुत ही आराम से ये जो पॉलीथीन है इससे बन जाता है। और आप लोग बताइएगा अगर कोई भी पापड़ आलू का बनाता है तो आप कैसे बनाते हैं। मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ और आराम भी रहता है, फटाफट से बन भी जाता है। और बस, और इसको सूखने में भी थोड़ा सा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी सूख भी जाता है। बस धूप अच्छा खासा इस पर लगना चाहिए। तो बस आज इतना ही पापड़ बनाए हैं और बड़े बड़े शेप में ही बना दिए हैं, क्योंकि अगर छोटा छोटा बनाते तो बहुत तेज़ धूप लग रहा था, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मैंने कहा बस बड़ा बड़ा बना देते हैं और इसको तोड़ तोड़ के छान लेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं उधर से आने के बाद ये कम से कम आधा घंटा लगा था मुझे पापड़ बनाने में। और आधे घंटे के बाद जैसे आए हाथ वगैरह धुलने के बाद इधर लग गए हैं अपना ब्लाउज़ सिलना है मुझे अपना खुद का। तो मैंने कहा सिल लेते हैं, सिंपल सी साड़ी है उसी का ब्लाउज़ सिलना है, तो एक एक करके अपना सिल लेते हैं। वैसे भी लड़कियां सिलाई सीख रही हैं तो उनसे भी सिलवा लेते हैं। इस समय वो सीख रही हैं तो अपना खुद का जो भी कपड़ा है तो लाई हैं, तो मैंने कहा मैं अपना खुद से ही सिल लेती हूँ। और वैसे भी किसी का सिला हुआ मुझे पसंद भी नहीं आता है, खुद से अपने हाथ से सिलती हूँ तभी। तो बस आ, सिल लेते हैं ब्लाउज़। और ये ब्लाउज़ जो भी और ये ब्लाउज़ जो है पूरा होगा कल के ब्लॉग में, कल के ब्लॉग में ज़रूर दिखाएंगे आपको, क्योंकि शाम हो चुका है, थोड़ा बहुत सिलेंगे, थोड़ा बहुत अब रख देंगे तो फिर आ, कल इसको पूरा करेंगे। और यहाँ पे बच्चे लोग अपना शरारत कर रहे हैं। सृष्टि भी आ गई थी स्कूल से तो अपना खाना पीना खा चुकी है। और सनी आ गया है आ, दुकान पे बैठा था तो वो भी आया है, तो उसको भी कुछ खाना पीना था, वो भी खा चुका है। और यहाँ पे मैं सिल ले रही हूँ अपना ब्लाउज़। तो सिंपल सी ही साड़ी है तो बस सिंपल सा हल्का फुल्का डिज़ाइन इसमें पीछे डाल दिए हैं। और वैसे भी ज़्यादा डिज़ाइन मुझे पसंद नहीं रहता है, सिंपल से ही मुझे ब्लाउज़ अच्छे भी लगते हैं। ज़्यादातर मैं गोल गला का ही ब्लाउज़ पहनती हूँ और बहुत कम ही ऐसे ब्लाउज़ हैं जिसमें मैं कोई ऐसे अगर लड़कियों को सीखना होता है तो अपने भी ब्लाउज़ में मैं उनको डिज़ाइन बता देती हूँ एक आध। तो बस ऐसे ही करके हल्का फुल्का डिज़ाइन इसमें पीछे डाल दिए हैं। और वीडियो कैसा लगा आज का फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप लोग वीडियो देखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए। और वीडियो अच्छी लगेगी, किसी भी रीज़न से आपको पसंद आए थोड़ी सी भी, तो प्लीज़ एक लाइक देके फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिए। तो क्योंकि आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इतने दिन से मेहनत कर रहे हैं तो आपसे बस यही रिक्वेस्ट होता है कि सपोर्ट करिए फ्रेंड्स। कि कितना भी मेहनत करें बिना आपके सपोर्ट के कुछ भी नहीं होने वाला है फ्रेंड्स, तो बस वही बात है। तो प्लीज़ अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक देके फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा। और जो भी कुछ होता है फ्रेंड्स रियल दिखाते हैं, रियल ब्लॉग होता है हमारा गांव का, जैसे मेरे रहन सहन है हम लोगों का, जैसे जो भी कुछ है आप लोगों को रियल ही दिखाते हैं। जैसे भी रहते हैं वैसे ब्लॉग में आ जाते हैं, क्योंकि घर पे तो ज़्यादा वैसे नहीं रह सकते हैं। गांव के हर लेडीज़ का यही हाल होता है कि अपने घर गृहस्थी में ऐसे ही रहती हैं। तो मैं भी बस जैसे रहती हूँ ऐसे ब्लॉग में आ भी जाती हूँ। ब्लॉग में आने के लिए कोई भी वो नहीं होता है ना, तो मेरा ब्लॉग किसी भी तरीके का दिखावा होता है ब्लॉग में। तो बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। Bye bye, thank you video देखने के लिए।